क्यासे हो दोस्तों मैं शुबंकर पांडे एक अच्छीव टार्गेट विच शुबंकर भी चैनल में आपका सौबध करते हैं कल हमने पीछे कंपनय का कारण में पड़े हैं पीछे के Прieuता कर में समझने कि कोशिश की कि है क्या कारंड बने चौदासव उन्ठियनवे ही ही कमपनी उसके पहले के लिए यह कलंगे पर जानने की कोशिश की और जानने की कोशिश के बाद में पहली कमपनी पड़ी जिसका नाम से पुर्तगारी अब दूसरी कमपनी को आज हमें हमें हमारे लेक्चर में को कवर करना है और दूसरी कमपनी का नाम है डच और मुझे सच मे प्रिये लगती है कंपनी क्यूंकि छोटी सी कंपनी जो पहले पराधिन थी, किसी के अधीन में थी और उसके बावजुद वो एक व्यापारिक कंपनी बनाते हैं और लंबे समय तक के व्यापारिक कंपनी के रूप में काम करते हैं और दुन्या में सबसे जादा लाब कमाने कंपनी के लूप में शुमारू अठारा प्रतिशत लाब कमाया सरकारी डॉकुमेंट्स में कहा गया है कि दुन्या में सबसे अगर लाब कमाने वादी कंपनी अगर अभी तक कोई रही तो वो एक कंपनी रही डच इस्ट इंडिया कंपनी जिसकी इस्थापना 1602 में की गई पर अगर यदि आप लोग थोड़ा सा मैप में जाओंगे और थोड़ा सा यूरोप का मैप अगर देखोंगे थोड़ा सा खंगालोंगे तो आपको अट्लांटिक महासागर दिखायए देगा और वहीं पर आपको देश दिखायए देगा जिसका नाम पूर्तगाल के ऊपर फ्रांस दिखाय देगा और फ्रांस के साइड में आपको DNA-Dutch Nidherland या फिर आपको Holland के रूप में नाम दिखाए देगा ये Holland वासी ये निदरलेंड वासी ये डच पहले भी व्यापार करते थे पर अधे व्यापार में ही शामिल रहते थे ये व्यापार कैसा होता था जैसे पूर्टगाली 1498 में आने के बाद में उन्होंने भारती वस्तु का अपने छेत्र में निर्यात किया तो जब उन्होंने निर्यात किया तो वह वस्तु को लेकर जाते थे कहां पर अपने छेत्र में अपने देश में और अपने देश में लेया कर रख दे थे और रख देने के बाद में अन्य देश उन वस्तु को पूर्टगालियों से ख़द और आद्य हमें चेतर में हो जाने के, बावजुत हैं व्यापर कर रहे और लाग के रूप में व्यापर कर रहे हैं यदि हम पूरा व्यापर एकाधिकार रूप में करेंगे तो कितना लाग होगा और इसी बात को ध्यान में रखकर 1602 mm कमपनी के इस्थाफ मे ती जो एक चेत्र विस्तार के आग्या देकर रखी थी और इसके कारण आगे बहुत इच्छे से काम भी कर पाए और यही कारण रहा कि ये तीन अधिकार प्राप्स हो जाने के कारण इन्होंने पूर्टगाली जैसी जो पूरों में बैठी हुई एक्छत्र राज करने वाली कमपनी थी उस कमपनी को उन्होंने हटा पाए और इसके कारण है डच कमपनी आगे काम करता है डच कमपनी की इस थाप नहीं पर डच कमपनी का जो उद्देश था सबसे पहले मैं आपको बता दू डच कमपनी बहुत सोची समझी मुझे पढ़ाने में भी अच्छ लगता और सच में उसके बारे में पढ़ने में भी मज़ा आता है कि जो डच कमपनी है यह डच कमपनी है आती है क्लियर कट उद्देश के साथ में कि मुझे मसाला व्यापार पर एक अधिकार जमाना है और मसाला व्यापार पर एक अधिकार जमाना है तो मतलब भारत में व्यापार करने के ल भारत को अपना केंद्र नहीं इस्थापित किया, उन्होंने मसाला द्विपो को ही अपना केंद्र इस्थापित किया, और मसाला द्विप के रुप में उन्होंने इंडोनेशिया को ही अपना केंद्र बनाया, पर व्यापारिक कमपनी और सरकारी कमपनी और कोई भी देश नह कि लोग मसाला के व्यापार के लिए आते थे पर उड़ सबसे पहले आने के बाद में भारक के पूर्वी तट पर आकर कोरुमंदल टट जो मांग ते इंडोनेशिया में ने और Marsこんにちは और उन स़स्ते वोस्त्रों को खरीद कर अधिक कीमत पर बैशते थे खाह पर इंडोनेश Quốc और इंडोनीशियों मे अच पर इंडोनेशिया में सफ्ते किंगा महेंगे बैखने के कारण वो से लाब करान थे और इस लाब से वो मसाला को खरीदे और अपने जगाप कर बैशते थ कि आपको विदेशी कंपनियों का आगमन तो मैं कई सारी कंपनियों को बता रहा हूं तो मतलब कई सारी कंपनियों लाब कमाने के लिए आई तो ऐसा पूर्टगाली भी आई थी ऐसा ब्रिटिश भी ऐसा डैनिश भी और ऐसा फ्रांसीज भी तो मतलब सब व्यापारिक लाब कमाना चाहते हैं तो सौभावी कुट से इन कंपनियों में जड़पे तो होंगी यह वह जड़पे हुई, डेज के साथ भी जड़पे हुई, कई सारी कंपनियों की जड़पे हुई, जिसे पुर्तगालियों के साथ भी जड़पे हुई, फ्रांसियों के साथ भी जड़पे ह वो भारी भार कम होने के कारण वो युद्ध के छेत्र में जाने पर तेजी से ना मुड सकते थे ना चल सकते थे इसके कारण डचों के द्वारा बनाएगे जो जहारती बहुत हलके थे पूर्टगालियों की तुलनामी थे छोटे थे, कम लोग प्यावशक्ता रहती थी और केजगती से चल सकते थे इसका फाइदा मिला और पूर्टगालियों को हटा पर प्रांडीचेरी के लिए पांडीचेरी पर तो अधिकार जमालिया था जिस पांडीचेरी की स्थापना फ्रांडीचेरी के द्वारा 1673 में की पर अंतिम रूप सामाती सियो और रिटिश के साथ इनकी जड़ पे हुई पर मैं आपको पहले ये भी बता दू कि पहले जब डच कंपनी भारत में नहीं नहीं आई थी उस समय में फ्रांसी थी जो ब्रिटिश थी और डच थे दोनों के बीच में मित्रवत संबन थे परन्तु जब व्यापारिक लाव की हमेशा आकांशा बढ़ने लगी उस आकांशा के कारण दोईश बढ़ने लगे और उस दोईश के कारण दोनों कंपनी जो पहले मित्रवत थी वो कंपनीों में जड़पे होने लगी और जड़पे का एक अंतिम रूप दिखाए दिया 1769 उनसाठ का बेद्रा का युद्ध ये बेद्रा का युद्ध मैं आपको बताऊंगा बेद्रा का युद्ध पहले आपको अगला शेक्टर हम पढ़ेंगे ब्रिटिश के दोरा भारती राज्यों का अधिग्रहंट तो उस राज्यों मैं आपको बताऊंगा बंगाल के विश बनाएगे तो वो अपने आपको कठकुतली नवाब से हटाने के लिए एक कंपणी की सहता लेता है उस कंपणी का नाम लेता है डच आ रहे है विज़या समझना आपको दिक्कर तो नहीं हो रही है कई पाश चलो अच्छी बात है समझ रहे है तो रेपीट करके देखी तो ब्रिटेन को जब भनक लग जाती है तो वो company से जाकर सिदे लड़ लेता है और उस लड़ने के कारव हमें दिखाए जेता है बेद्रा का युद्ध बेद्रा और इसके बाद में ड़च कंपनियों की भारत से होती है अंतियों बिद्रा तक कुछ नब कुछ देन देहें इन्होंने भी हमें कुछ नब देता है यह भारत के धार का पूर्वी तठ है खासका कोरोमंदल तठ है मतलब किस प्रकार से मेनेजमेंट बिठाए चाहिए इसके बारे में भी हमें उसमें बता पर अंकिन तब वो असफ़ल हुई पतन हुआ वो पतन के लिए कुछ कारण रहे तो हम उस कारण को भी जानते हैं तो कारण क्या सिंपल सिंपल से कारण है ज़्यादा आउट आउउट आउफ बॉक्स कारण नहीं रहते है और सिंपल ही रहते है बस हमें निकालना पड़ते हैं कि कारण हम कहां पर पूट करें कौन सा कारण को ले तो सबसे पहला कारण भीया यह रहा कि बिया वुएक सरकारी किसम की कंपनी थी और आपको चाथ सब पतढ़े जे इतना लेट रतिवियो वालँ होता है और उसकी जो प्रतिवन्धीन कंपनी थी बृतिश वह एक नीजी कंपनी थी नीजी कंपनी में काम तेजी परमिशन लेनी पड़ती थी किस से, डच सरकार से, काम में लेट लती थी आई, पही ना कहीं, पतन हो, दूसरा कारण, कम्पनी के सरकारी होने के कारण, जो करमचारी को वेतन दिया जाता था, वो भी बहुत कम रहता था, अब वो कम होने के कारण क्या हुआ, कि बहुत कम्पन आ रहा है समझने, इस दो कारण हम पतन के रूप में देखते हैं कि ये प्रमुक रूप से दूर है, अब अगले लेक्चर में हम ब्रिटिश कंपनी, डेनिश कंपनी, ये दो कंपनियों का हम लेगे, आपको अगर लेक्चर अच्छे लग रहे हो, तो आप उसको और आगे जा करेंगे तरे, थक्या तरे, तक्या है।